आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 3.5 से क्वेश्चन नंबर वन है which of the following statement are true हमें देखना है कि इसमें से कौन सा statement हमारा ट्रू है। तो पहले हमारा क्या है if a number is divisible by three it must be divisible by nine क्या कह रहा अगर कोई नंबर हमारा थ्री से डिविजल है तो नाइन से भी होगा। ठीक है? तो हम देख रहे हैं, अगर थ्री से हमारा डिविजल क्या होता है? थ्री का अगर हम देखें three three six nine twelve होता। ऐसे होता जाएगा फिफ्टीन है, ये नंबर क्या? Eighteen twenty one twenty four है। लेकिन हम देख रहे हैं नाइन से तो ये थ्री डिविजल नहीं होगा, सिक्स भी नहीं होगा, ठीक है? तो थ्री और सिक्स तो डिविजल हो ही नहीं सकता नाइन से। It mean पहला वाला statement हमारा क्या है? फॉल्स है। क्योंकि थ्री से डिविजल क्या थ्री भी हो जाएगा, सिक्स भी हो जाएगा, लेकिन नाइन से थ्री और सिक्स नहीं होगा। It mean पहला वाला स्टेट हमारा, और ये कह रहा है it must be ज़रूरी होगा, किससे? नाइन से भी डिविजल होगा। जो थ्री से होगा वो नाइन से होगा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि हम देख रहे हैं थ्री थ्री और सिक्स तो नाइन से डिविजल होते ही नहीं है। ओके, तो ये हमारा statement क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है if a number is divisible by nine it must be divisible by three. अब बिल्कुल सही कह रहा है statement, कह रहा है if a if a number is divisible by nine. अब कोई नंबर देखो नाइन से, नाइन से क्या क्या डिविजल हो सकते हैं? नाइन होगा, एटीन होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, थर्टी सिक्स होगा, फोर्टी फाइव होगा, ऐसे चलता रहेगा। तो थ्री से ये सारे नंबर डिविजल होगा, थ्री नाइन भी होता, एटीन भी होता, ट्वेंटी सेवन भी होता, थर्टी सिक्स भी होगा, फोर्टी फाइव होता, ये सारे नंबर किससे? थ्री से भी डिविजल हो जाते हैं। देखो नाइन से जो भी नंबर डिविजल होगा थ्री से होगा, लेकिन थ्री से जो होगा नाइन से जरूर नहीं होगा, नाइन से भी होगा। ठीक है, तो ये statement हमारा सेकंड वाला ट्रू है। ओके, नेक्स्ट हमारा है a number is divisible by eighteen. ठीक है, क्या कह रहे हैं? A number is divisible by eighteen if it is divisible by three and six. ठीक है, अगर कोई नंबर एटीन से डिविजल है तो वो थ्री एंड सिक्स से भी डिविजल हो गए। अब देखो एटीन का देखें हम, eighteen, thirty six, fifty four, seven two. अब ये कह रहा कि कह रहा ये हमें कह रहा है कि जो भी नंबर एटीन से डिविजल हो वो थ्री और सिक्स से भी होगा। तो यहाँ हम देख रहे हैं तो ये ये तो थ्री से भी है और सिक्स से भी है, ये भी सिक्स और थ्री से भी है, ये भी थ्री और सिक्स से भी है। ठीक है, सिक्स में सिक्स में सिक्स नाइन से फिफ्टी फोर और सेवेंटी टू, सेवेंटी टू भी थ्री और सिक्स से भी हो जाएगा, सिक्स सिक्स से भी हो रहा। ठीक है, तो क्या करें, number is divisible by eighteen if it divisible by three and six. ये जरूर नहीं, अगर वो नंबर थ्री एंड सिक्स से डिविजल है तो एटीन से भी डिविजल नहीं हो, जरूर नहीं कोई डिविजल हो जाएगा, because three and six से क्या नंबर होता है, थ्री एंड सिक्स से तो नाइन भी डिविजल होता है, होता है कि नहीं, लेकिन एटीन से तो नाइन नहीं होता। ओके, it mean ये सिक्स भी थ्री एंड सिक्स से सिक्स भी होता, लेकिन एटीन से क्या नहीं होता, सिक्स भी नहीं होता, तो ये फॉल्स हो जाएगा statement. ओके, नेक्स्ट हमारा है If a number is divisible by nine and ten both them then it must be divisible by nine. अगर कोई नंबर नाइन और टेन से डिविजल है तो वो नाइन्टी से भी डिविजल हो जाएगा। ठीक है, आप समझ गए कि कोई नंबर अगर नाइन और टेन से डिविजल है तो किससे भी हो जाएगा, नाइन्टी से भी डिविजल हो जाएगा। ठीक है, तो ये, ये से ट्रू है क्योंकि ये statement हमारा ट्रू है, क्योंकि अगर मैं नाइन और टेन से करूँ मीन नाइन और टेन ये कितना हो जाएगा नाइन्टी, तो नाइन्टी से भी हो जाएगा। अगर हम आगे भी बढ़ाते हैं फिर वन एट्टी नाइन और टेन से होता है, ये नाइन्टी से होता है, ये हो जाएगा हमारा ट्रू। ओके, अब हमारा ई वाला है, if, if two number are co prime number, co prime number at least one of them be prime. Co prime number का मतलब आप समझ गए होंगे, को प्राइम होती है जैसे मैं अगर किसी का, किसी दो नंबर का वो फैक्टर निकालूं, उसमें एक कॉमन फैक्टर क्या होना चाहिए, वन। अगर उसमें वन कॉम प्राइम ओह कॉमन फैक्टर है तो वो क्या हो जाएगा, को प्राइम नंबर। तो ये जरूर नहीं कि वो इनमें से एक प्राइम नंबर्स होना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल ये फॉल्स है। ठीक है, ये तो थ्री से भी टू का भी हो सकता है, सिक्स से भी वन उसमें आता ही आता है। ठीक है, जरूर नहीं ये क्या हो जाएगा हमारा statement फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, ये, ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है all number which are divisible by four must be also divisible by eight. जो भी नंबर फोर से डिविजल होगा वो एट से होगा, बिल्कुल नहीं, ये तो फॉल्स है। इसलिए फॉल्स है कि फोर से तो भाई फोर, फोर भी डिविजल होता, लेकिन एट से तो फोर डिविजल होता ही नहीं है, पहले रॉन्ग हो जा रहा। एट, एट से होता है लेकिन आगे होता है, लेकिन एक नंबर तो छोटा हमारा फोर, it means ये फॉल्स है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, all number which are divisible by eight also must be divisible by four, ये तो ट्रू है भाई। जितने भी नंबर एट से डिविजल होंगे, जैसे हम करें एट से eight, sixteen, twenty four, thirty two, तो फोर से भी डिविजल होंगे, बिल्कुल सारे नंबर डिविजल होंगे, लेकिन जो फोर से होंगे सारे एट से नहीं होंगे। ठीक है, एट से जो भी डिविजल होगा फोर से, क्योंकि एट बड़ी डिजिट है लेकिन फोर स्मॉल है, तो जो नंबर फोर से डिविजल होगा एट से नहीं होंगे सारे, और जो एट से होंगे वो सारे फोर से भी हो जाएंगे। ठीक है, तो ये ट्रू हो जाएगा। ओके, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ट्रू हो जाएगा। If a number is exactly divisible by two number separately, it must be actually divide their sum. अब क्या कह रहा है क्वेश्चन में, कह रहा है कि if a number exactly divided two numbers separately it must be divided their sum, उसके सम को भी डिवाइड करेगा। मतलब मेरा कहने मतलब जैसे मेरे पास थ्री है, थ्री सिक्स को भी डिविजल करता है और नाइन को भी करता है। अब इसका सम कितना आ रहा है, ट्वेल्व, तो ट्वेल्व को तो यहाँ डिविजल कर रहा है, यहाँ पे तो ट्वेल्व को हमारा क्या कर रहा है, डिविजल कर रहा है थ्री। लेकिन ऐसे कई नंबर है जिसको ये थ्री डिविजल नहीं कर पाएगा, जैसे हमारा थ्री ट्वेल्व है, ट्वेल्व सिक्स एटीन, पर ऐसे हर कोई नंबर इससे डिविजल नहीं होगा, तो ये क्या हो जाएगा हमारा फॉल्स। ठीक है, यहाँ तो डिविजल हो रहा है, लेकिन कई नंबर से जो थ्री से डिविजल होंगे, थ्री इनका जो अलग अलग से तो डिविजल हो जाएंगे, लेकिन सम करके डिविजल नहीं होगा। वो बिल्कुल हो रहे होगा, इसमें ट्रू आ गया क्योंकि सारे नंबर डिविजल हो जाएंगे। देखो फोर है, अगर फोर ट्वेल्व से भी होता एट, एट फोर कितना होता ट्वेंटी, तो ये डिविजल हो रहा, बिल्कुल हो रहा। तो ऐसे हमारे मतलब अलग अलग डिविजल होता, हमारे ये डिविजल हो जाएगा। ठीक है, ओके।